हेलो, नमस्ते जी सभी को। कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। आज देख रहे हैं आप ये कितने बढ़िया bharva parathe हैं, एकदम कुरकुरे करारे। आप इन्हें इस तरह पीसीज में कट करके भी दे सकते हैं, बड़े क्रंची से बने हैं। और ये किस चीज़ के मैंने बनाए हैं, थंबनेल देख के आप समझ ही गए होंगे। तो चलिए बना लेते हैं। ये मैंने ना पिट्ठी तैयार करी है बथुए की और आलू की, प्याज वगैरह मसाले सभी डाल के तैयार करके रख ली है। पिट्ठी ऑलमोस्ट हम सबको बनानी आती है। अब देख लेते हैं, ये है मक्का का आटा, ये है बाजरे का आटा और ये है चने का आटा। एक बड़ी बड़ी चम्मच मैंने सारे ले लिए हैं और थोड़ा सा नमक लिया है, ये इनके बीच में डाल लिया मैंने और सारों को मिक्स करके अच्छे से इसको मिला लेंगे। और मैंने इसमें गेहूं का आटा बिल्कुल नहीं डाला है, एक चम्मच भी। तो इन तीनों को हल्का सा गर्म पानी है उससे गूँथ लेंगे और पानी थोड़ा थोड़ा डालते हुए, एक साथ ज़्यादा ना डालें, कभी पतला हो जाए, क्योंकि ज़्यादा पतला हो जाता है ना मक्की का आटा तो उसकी ना रोटियां ठीक से नहीं बनती। ना ज़्यादा कैड़ा ना ज़्यादा पतला, ऐसा होना चाहिए मीडियम सा। और लगा के रख भी देते हैं थोड़ी देर, दोबारा से फिर पानी लगा के तो सेट कर लेते हैं, फिर ज़्यादा अच्छा हो जाता है, थोड़ा और चिकना हो जाता है। और जो हम इसमें चने का आटा मिलाया है हमने एक चम्मच, उससे भी काफ़ी लोच आ जाता है इसमें। और गेहूं का तो मैं कभी नहीं मिलाती हूँ, थोड़ा सा चने का मिला लेती हूँ एक चम्मच, तो उससे थोड़ा अच्छा सा लोच आ जाए। और अब सर्दियाँ बहुत पड़ रही हैं तो इसलिए मैंने थोड़ा सा बाजरे का भी मिलाया है। तो देखिए इस तरह का आप लगा के तैयार कर लें आटे को और ऐसे अच्छे से पटक पटक सी के अच्छा सा इसको गूँथ लें। इसमें मुक्की तो लगती नहीं है, इसी तरह करना पड़ता है ये, क्योंकि टूट टूट जाता है ये वाला आटा। और रोटी तो आप बहुत बनाते होंगे मक्की की, बाजरे की। आज इस मिक्स आटे के हम bharva parathe बनाएंगे। आप बताना कि आपको कैसे लगे, या ये भी बताना कि आप बनाते हैं क्या इस तरह। तो आटा लग के तैयार हो गया। तो चलिए अब रोटी बना लेते हैं। हाथ पे थोड़ा सा सूखा आटा लेंगे और इस तरह लोई बना लेंगे पहले। और बहुत ज़्यादा पतली नहीं बनती है इसकी रोटी, हल्की थोड़ी मोटी सी ही रहती है, क्योंकि ये बिखर जाता है ना, तो इसलिए। तो ऐसा थोड़ा थोड़ा बढ़ाते हुए इसको एक लोई हम बढ़ा के ये इस तरह, और इसके एक साइड में थोड़ा सा सूखा आटा लगा के, और बहुत ज़्यादा आटा नहीं लगाते हैं। अगर खाली रोटी बनाते हैं तो उसमें तो सूखा आटा लगाती भी नहीं हूँ मैं, पानी से ही बना लेती हूँ। लेकिन ये मैं पराठे बनाऊँगी भरवा, तो इसकी वजह से मैं थोड़ा सा सूखा आटा इसमें लगा रही हूँ। और ये बेलन से नहीं बिलती हैं, अगर आप इनको बेलन से बेलना चाहेंगे ना तो इनके टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। ये बेलन मैंने यहाँ पे रख रखा है, क्योंकि मैं अभी इसके बाद गेहूं के पराठे, गेहूं के आटे से भी पराठे बनाऊंगी, क्योंकि पायल इनको नहीं खाएगी। तो ये दूसरी लोई भी मैंने फैला लिया। अब हम इस पर लगा लेंगे जो हमने पिट्ठी भरी है ना, बनाई है, तो उसको अच्छे से एक मोटी सी लेयर में हम इसके ऊपर फैला लेंगे, ऐसे ही हाथ पे रखते हुए। अगर।
काउंटर पे रख देंगे ना तो ये फिर चिपक जाएगी, इस पर उठेगी नहीं इजीली। अगर हम उठाने की कोशिश करेंगे तो ये टूट जाएगी। तो इसको बराबर बराबर हम फैला लेंगे। और इसके बाद हमने जो दूसरी लोई बना के रखी है उसको इस साइड से इस तरह और ऐसे इसे चारों तरफ से इस तरह चिपका देंगे। और ये बहुत इजी चिपक जाता है, खुलता भी नहीं है, क्योंकि मक्की का आटा बहुत जल्दी एक दूसरे से जुड़ जाता है। कई बार रोटी भी अगर टूट जाती है ना तो उसको तवे पे ही चिपका देते हैं, वो चिपक जाती है। तो आप इस तरह चारों तरफ से इसको बंद कर दें, पानी लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। और थोड़े से इसके किनारों पे हल्का सा हल्का हल्का सा सूखा आटा लगा लेंगे ताकि हाथ पे चिपके ना। और इस तरह करते हुए इसको गोल कर लेंगे चारों तरफ से, ताकि कहीं पतला कहीं मोटा ना रहे, इक्वल हो जाएगा ये। इस तरह थोड़ा सा सूखा आटा लगा के इस तरह हल्के हाथ से हम इसको बढ़ा लेंगे जितना आपको लगता है कि भाई तवे का भी साइज़ देखना। और फिर रोटी फटनी नहीं चाहिए। जब आपको लगे कि हल्की हल्की दरार आने लगी है तो आप इसको इस तरह आराम से, और इसको ऐसे थप देनी सी नहीं डालना होता है, मक्के की रोटी को आराम से ऐसे आराम से डालते हैं। और तेज़ गैस पे हम इसको सेक लेंगे। जब तक ये सिक रही है तब तक हम दूसरी, दूसरे पराठे की तैयारी कर लेते हैं। और आप चाहे तो इसको रोटी की तरह सेक के और मक्खन लगा के भी खा सकते हैं, और चाहे तो घी या तेल जो भी आप खाते हैं, रिफाइंड जो भी आप खाते हैं, उससे इसके पराठे बना सकते हैं। तो मैं तो फ़िलहाल पराठे ही बनाऊंगी। अरे जितना आटा मैंने लगाया था इसमें से तीन पराठे बने, और मैंने ऐसा नहीं है बिल्कुल थोड़ी थोड़ी सी पिट्ठी नहीं भरी है, बहुत ज़्यादा ज़्यादा पिट्ठी भरी है, क्योंकि मुझे अच्छे लगते हैं ज़्यादा भरे हुए पराठे। तो आप देख सकते हैं कि कितनी पिट्ठी मैं भर रही हूँ। और मैंने तीन पराठे बनाए, तीनों ही इतने अच्छे बने हैं। देखो ऐसे ही जैसे हमने पहले वाले को मोड़ा था तो ऐसे ही मैंने राउंड करके रख लिया है। और अब हम इसको पलट देंगे और दूसरी साइड से भी अच्छे से पका लेंगे। देखो ये बिल्कुल इसको थोड़ा सा आराम से ही पलटा जाता है। अब मैंने जो मैं पराठा बनाती हूँ तो साइड में रख दिया। अब इसमें मैं अच्छे से ऑयल लगा के इसको दोनों तरफ से पका लूँगी, तब उसको बढ़ाऊंगी, क्योंकि बढ़ाने के बाद ज़्यादा देर हाथ पे भी नहीं रख सकते। अगर ज़्यादा देर हाथ पे रखते हैं तो भी टूटने का डर रहता है मक्का की रोटी को। तो इसलिए जैसे ही हमने उसको बढ़ाया है तुरंत ही हमें उसको तवे पे रखना होता है सिकने के लिए। और आप इस आराम से इसको दबा दें, क्योंकि गेहूं का तो अपने आप नीचे को चला जाता है जब गेहूं का हम पराठा बनाते हैं, लेकिन ये थोड़ा सा हार्ड होता है मक्का का, तो इसलिए आराम से इसको दबा दबा के सेक लें। और ये बड़े क्रिस्पी से बने, एक बार आप ज़रूर ट्राई करें।
इतने बड़े नहीं बनते तो शायद छोटे बने, लेकिन एक बार ट्राई ज़रूर करना और बताना कि कैसे लगे। इस तरह दोनों तरफ से मैं इसको करारा करके सेक लूँगी। टाइम लगता है इनको बनाने में, मतलब गेहूं के मुकाबले थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है बनाने। और ये सिकते सिकते ना इसके किनारे ऐसे तिड़क गए थे क्रंची होने के कारण, बड़ा ही करारे करारे से पराठे बने थे। अब मैं दूसरे को भी ऐसे आराम आराम से बढ़ा लूँगी और बहुत हल्के हाथ से, बिल्कुल ऐसे जैसे हम मक्खन पे हाथ चला रहे हों, तब अच्छे बनते हैं पराठे। देखो कितना अच्छा सा सिक गया करारा सा। और मैंने ये दूसरा पराठा भी बना के तैयार कर दिया है। और अभी मैं इसके यहाँ पे गैस पे जाली रख लूँगी, दूसरी मैं इसको जाली पे रख दूँगी ताकि ये क्रंची सा बना रहे। अगर ऐसे ही सीधा कपड़े पे रख देंगे ना तो थोड़ा सा नरम पड़ जाएगा। तो इस तरह जाली पे रख दूँगी ताकि नीचे से हवा लगती रहे हल्की सी, तो ये करारा बना रहेगा। और ऐसे आराम से इसको भी मैं अब, अब जो एक बचा है वो भी मैंने तैयार कर लिया है। देखो लोई बना ली है, इसको पलट दूँगी और इसको भी मैं भर के तैयार कर लूँगी तीसरे वाले को भी। और इस पर ऑयल लगा देती हूँ, तब तक ये क्रंची हो जाएगा। और ये दूसरे वाला भर के मैं तैयार कर लूँगी। और आप देख सकते हैं किस तरह मैंने इसको ना नीचे नहीं रखना है, बस काउंटर पर रख के नहीं आपको बनाना है। बहुत लोग पन्नी पर रख के बना लेते हैं, पर मैंने कभी नहीं बनाए पन्नी पर रख के, तो मैं नहीं कह सकती कि उस पर कैसे बनेंगे। तो देखो आप कितने बढ़िया सीख रहे हैं ये, आप देख सकते हैं। और ये जो मेरे हाथ में लास्ट में जितना भी आटा था मैंने सारे की बना दिया। देखो बीच बीच में से हल्का सा क्रैक भी हो गया है, लेकिन ये आराम से सिक जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो दो पराठे बन गए हैं, तीसरा ये मेरे हाथ में है। इसके बाद मैं पायल के लिए बनाऊंगी गेहूं वाले, और आराम से मैंने ये भी डाल दिया है। तो इसी तरीके से आप भी बना लीजिए। और गेहूं के बनाने के लिए ऐसे ही गेहूं की एक बड़ी सी रोटी बना लीजिए, उस पर रखिए पिट्ठी, और साथ साथ मेरा ये पराठा भी सिक रहा है मक्की वाला। और इसको ऐसे चारों तरफ से बंद करिए। मैं कभी भी दो रोटी बना के, मतलब गेहूं की दो रोटी बना के उनके बीच में पिट्ठी भर के कभी ऐसे पराठे नहीं बनाती, ऐसे ही बनाती हूँ और बिल्कुल भी फटते नहीं हैं पराठे। और इसको ऐसे थोड़ा सा हाथ से बढ़ा लीजिए हल्का सा। और बेलन को हमेशा पराठे, भरे हुए पराठों पे इस तरह चलाना चाहिए जैसे आप बेलन को मक्खन पे चला रहे हो। अगर आप इतने हल्के से चलाएंगे ना मक्खन की तरह, तो आपके पराठे बिल्कुल नहीं फटेंगे और ना ही किनारों से पिट्ठी बाहर निकलेगी। तो ऐसे ही इजीली खूब बड़े बड़े पराठे आपके बन जाएंगे। और हल्का सा हाथ से बढ़ा के तवे पर डाल दीजिए, सेक लीजिए। तो आपको कैसी लगी पराठे बनाने की तकनीक? आ जाइए खा लीजिए मक्का के पराठे भी और गेहूं के बथुए के पराठे भी।
जो भी आपको पसंद है कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कौन से ज़्यादा अच्छे लगे। अब खा के तो आप बता नहीं पाएंगे क्योंकि इतनी दूर से खा तो सकते नहीं हैं, लेकिन देख के आपको कौन से अच्छे लगे बता दीजिए और मेथड कौन सा अच्छा लगा वो भी बता दीजिए। देखो ये दूसरा पराठा भी बनकर तैयार हो गया है। देखो मेरा काम सारा लगभग ख़त्म हो गया। मैंने सारे पराठे बना के तैयार कर दिए हैं, पायल को खाने के लिए भी दे दिया है। देखो मैं आपको दिखाती हूँ, देखो कितना, देखो ये मक्का की वजह से देखो किस तरह टूट रहा है और बड़ा क्रंची सा बना था, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो एक बार आप ट्राई ज़रूर करना। तो ये तो हो गए मक्का के, और अभी मैं आपको दिखाती हूँ गेहूँ वाले। देखो गेहूँ वाले ये हैं, देखो गेहूँ वाले तो किस तरह भी मुड़ जाते हैं। तीन हैं ये मक्का के, आ जाइए खा लीजिए। और अगर आपको ये है कि बच्चों को देना है तो इसे आप पिज़्ज़ा की तरह काट दीजिए और काट के इस तरह सर्व करिए और बच्चे ऐसे ही पिज़्ज़ा की तरह इसको खाएंगे। चाहे तो आप इस पर थोड़ा सा मक्खन वगैरह भी रख के दे सकते हैं बच्चों को, बच्चे और भी ज़्यादा खुश हो जाएंगे। और आप देख सकते हैं देखो किस तरह टूट रहा है, कितना क्रंची बना होगा सोच सकते हैं आप। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। नमस्ते जी।